लोकसभा चुनाव की आचार संहिता लगने की वजह से प्रदेश के कई किसानों का कर्ज माफ नहीं हो पाया है, जिससे किसान अब खुद को ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं और साथ ही प्रदेश सरकार को लोकसभा चुनाव में जवाब देने की बात भी कह रहे हैं। देखिए रिपोर्ट। एमपी में एक तरफ प्रदेश सरकार 25 लाख किसानों के कर्ज माफी का दावा कर रही है, लेकिन अभी तक किसानों के खाते में कर्ज माफी की राशि नहीं पहुंची है। वहीं दूसरी तरफ लोकसभा चुनाव की आचार संहिता लगने के बाद प्रदेश सरकार ने चुनाव के बाद कर्ज माफी के मैसेज भेजे, जिससे किसानों में हड़कंप मच गया। सीहोर जिले में किसान खुद को ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं और लोकसभा चुनाव में जवाब देने की बात भी कह रहे हैं।
सर हमारे पास, मैं भगवत सिंह परमार हकीमाबाद रहता हूँ सर। मेरे ऊपर एक लाख पचासी हज़ार जिला सहकारी का कर्ज था सर। पहले मेरे पास मैसेज ये आया था कि आपका कर्ज मुक्त हो गए और अब उनने कल पाँच बजे आचार संहिता लगी, पाँच बजे आचार संहिता का लगने ही आधा घंटे बाद मेरे पास मैसेज आ गया कि आप चुनाव के बाद में करेंगे कर्ज माफ़। तो कैसे ये तो सर धरा सरासर धोखा है हमारे साथ में सर। तो इसलिए अपन ये मतलब इनको लोकसभा में जवाब देंगे। और ने इनने क्या पहले क्या बोला था कि हम बीमा देंगे, सोयाबीन का भावांतरण देंगे, अभी तक कोई भावांतरण नहीं डाला। अभी तक ना कोई गेहूँ की ये एलाउ हुआ कि गेहूँ क्या भाव में। अगले साल हमने चौवालीस सौ कटालिया चना बेचा, अब के साल उनने उसका कोई भावांतरण नहीं बेचा। हम अभी तक हमने मतलब बत्तीस सौ का चना बेच रहे हैं। मसूर का है तो मसूर हमने बयालीस सौ की बेची और ना अब तीन हज़ार की मसूर बेच रहे हैं। तो ये कांग्रेस का यही था जुमला। हाँ, दिया था नहीं, प्रमाण पत्र मिला था मेरे को। इसके बाद में हो गया था कर्जा माफ हो गया। अब वो कर्जा उनने करा कहाँ से? कल तो ये आ गया क्या कि हम चुनाव बात करेंगे अगले।
वहीं इसे लेकर विपक्षी नेताओं ने तल्ख अंदाज में प्रदेश सरकार पर जुबानी हमला करना शुरू कर दिया है।
देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूँ पत्रकार महोदय कि पूर्व में जब कांग्रेस सरकार आई थी तो इनके नेता राहुल गांधी जी ने प्रदेश सरकार के एक मंच से घोषणा की थी कि 11 दिन के अंदर आप कांग्रेस सरकार बनाएं, 11 दिन के अंदर मैं प्रदेश के पूरे किसानों का 2 लाख रुपए जो कर्जा है वो माफ़ करूंगा। उसके बाद चुनाव हो गए, इनकी सरकार बन गई। फिर राहुल गांधी जी कहते हैं कि डेढ़ महीने के अंदर आपका कर्जा पूरा माफ़ हो जाएगा। पूरे लिस्ट बैंकों से इन्होंने मंगा ली, पूरे प्रदेश के कोने-कोने से जितने कर्जदार किसान थे उनकी लिस्ट मंगा ली गई, जबकि शिवराज जी के समय बैंक में जो डिफ़ॉल्टर किसान थे उनकी जो ऋण माफ़ी की पुस्तिका है वो पूरे अकाउंट सहित जमा है। चाहते तो ये डायरेक्ट किसानों की सूची लेते और उसमें दो लाख रुपए जमा करवाते, लेकिन अभी तक सिर्फ छलावा इस कांग्रेस सरकार ने किया है। जिन लोगों के खाते में पैसे आए हैं उनके खातों में भी कभी दो सौ पैंसठ रुपये, कभी ग्यारह सौ रुपये, कभी दो हज़ार रुपये ऐसे पैसे डाले जा रहे हैं। और अब जब चुनाव पास आ गए, आचार संहिता कल लग चुकी है, कमलनाथ जी के मैसेज सभी खातेदारों के पास पहुंच रहे हैं और वो कह रहे हैं उस मैसेज के माध्यम से कि अब जिन किसान भाइयों का ऋण रह चुका है वो ऋण हम चुनाव बाद करेंगे। तो सीधे सीधे ये यहाँ पर कमलनाथ जी का वादा खिलाफी है, उनका धोखा है कि किसानों को सपोर्ट में लेके उनने वोट तो लिए, लेकिन अब जब उनकी मदद करने का टाइम आया है तो फिर उनको आगे बढ़ाया जा रहा है ऋणों को और कहा जा रहा है कि चुनाव के बाद करेंगे।
कुल मिलाकर जिस वचन से मध्य प्रदेश में कांग्रेस ने सरकार बनाई, अब वही वचन बीजेपी के लिए सियासी हथियार बन गया है। Bureau report, MP news, Sehore.